मुझे लगने लगा था कि OnePlus का अब कुछ नहीं होने वाला है क्योंकि एक से बढ़के एक घटिया फोन लाए ही जा रहे थे और प्राइस उसका तो पूछो ही मत हद से ज्यादा उचाई में उर रहा था लेकिन फिर OnePlus ने मेरे मूँ पर एक जोड़ का तमाचा मारा और कहा कमिया तो मिली लेकिन फोन काफी अच्छा लॉंच किया OnePlus ने तो इसकी कमियों के बारे में बाद में बात करेंगे पहले थोड़ा box content देखते हैं तो box में क्या ही होगा बाई charger होगा क्योंकि OnePlus है वो भी 100W का earphone नहीं होने वाला है of course क्योंकि 3.5 mm jack भी नहीं होगा लेकिन मैं यह ने box content का बात इसलिए किया है क्योंकि company ने जो इसमें case provide किया है वो normal transparent case से बहुत better quality का है looks and design की बात करें और आप OnePlus 11 को जानते हो तो 11R same phone है बस Hasselblad का branding हट गया है और chin थोड़ा पतला है हाँ 11 से पतला chin 11R में है और changes की बात करूं तो इसमें plastic frame है और 11 में metal frame था तो definitely भा 1.5K 120Hz refresh rate वाला super AMOLED display है with HDR10 plus और तो और curved display है और तो और अपने बड़े भाईया OnePlus 11 से भी पतला chin है मतलब no doubt काफी जादा flexible वाला display है specs की बात करें तो processor snapdragon 8 plus gen 1 है हाँ मैं मानता हूं अब flexible phone में 8 plus gen 2 आ रहे हैं लेकिन 8 plus gen 1 किस से पीछे है बताओ तो किसी से नहीं भाई हद स ज्यादा fast है नॉर्मल टास्कों चाहें gaming हो हर चीज में बहुत ज्यादा बयानक है LPDDR5X RAM है UFS 3.1 स्टोरिज टाइप है अंटू दू स्कोर अराउंड 1,000,000 आ रहा है और तो और एक और खास feature जो आपने MI के phones में देखा होगा IR Blaster ये भी है बैटरी की बात करें तो इसमें आउट आउट ऑफ दो ऑक्स एंड्रोइड 13 के साथ है मतलब अपडेट मिलेगा इसको तिल एंड्रोइड 16 कैमरी की बात करें तो इसमें रियर में ट्रिपल कैमरा सेट अप है 50 मिकापिक्सल का Sony IMX 890 with OIS लेकिन बाकी दो कैमरे में OnePlus ने हग दिया मतलब सीरियसली 8 प्लस 2 य यही तो में चीज है जहां मुझे लगता है कि OnePlus 11 से कम है नहीं तो मिटल का प्लास्टिक फ्रेम होना is not a very big deal और फ्रंट कैमरा 16 मिक्सल का है जो कि ठीक है पर मुझे लगता है अब थोरा अपग्रेड होना चाहिए इसमें 11 5G के बैंट्स हैं मतलब connectivity बहुत अच्छा होने व प्रेंगा फोन है तो fingerprint position थोड़ा सा उपर होना चाहिए था जहां पे है उससे थोड़ा सा नीचे के साइड है जो थोड़ा सा uncomfortable होता है कितना थोड़ा सा मैंने बोल दिया मुझे नहीं पता पर वो थोड़ा उपर होना चाहिए उसका perfect positioning उससे थोड़ा उपर होगा और क्यो क्या ये phone इस price में लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए या फिर कैसा है phone तो देखो perfect कोई भी device नहीं है इस world में और OnePlus जिस हिसाब से अपना दाम बढ़ाते जाड़ा था ना उस हिसाब से इसका pricing सबसे पहला तो बहुत गजब है और भले ही इसमें color OS आ गया है लेकिन कहीं मैंने गिनाई है अगर उसको ध्यान से देखा जाए तो वो बहुत बड़ी कमिया नहीं है जैसे fingerprint sensor का position आपको कुछ दिन में उस position का आदत हो जाएगा यहां ध्यान लगाओ क्या सोच रहते आपको कुछ दिन में fingerprint के position की आदत हो जाएगी कोई IP rating नहीं है लेकिन फिर भी हल विजन वाला content देखते रहता है नॉर्मली तो काफी ज्यादे अच्छा है ना हाई refresh rate अच्छा size अच्छा resolution काफी ज्यादा brightness और सेम डिजाइन है तो oneplus 11 की users को problem हो सकता उससे oneplus 11r के नहीं क्योंकि 11r सस्ता डिवाइस है तो उनकी users को तो और अच्छा है ना कि देखके लग और यही phone लो बाई seriously बहुत अच्छा phone है performance अच्छा है display अच्छा है camera अच्छा है हाँ wide angle और depth तो उतना अच्छा नहीं है लेकिन overall camera अच्छा है battery अच्छा है charging अच्छा है 4 साल का update भी है मतलब overall definitely oneplus market में आग लगा दिया है ऐसा लगड़ा है जैसे मैं oneplus 7 series के time में वापस गया हूं बस oxygen OS नहीं बचा लेकिन फिर भी phone काफी जादे अच्छा है तो बस इस वीडियो में इतना ही video देखने के लिए आपका बहुत बहुत सुक्रिया मिलते अगले वीडियो में बाई